दोर से कर्णल वर्मा हमारे साथ सफागत है आपका थाования भालेकुम साम क्या है दो सवाल है बोलिए एक तो यह है कि एक बच्चा है साज़ें नो साल का उसको नो साल से लो में हुझ चलती है मतलत पे मेरे इस्जिक चल था झारता है तो उसको आराम है आता है नगी सिर्वलर супinis चालो जाती है खुजली खुजली बरूमा साथ Isaiah हाप खुजली खुजली होती है और दूसरा सवाल यह है जो एक बिमारी होती है जिसको लोगके थेहेंगे मिर्गी नहीं जा इसका इलाज होगता है? ठीक. बर्मासाद शुक्रिया पहले कॉलर आप होते हैं अक्सर और ये कित्जिक्ती मुष्किल काम है मैं जानता हूं कि पहला कॉल मिला देना क्योंकि हजार कॉल लोग करते हैं और कितनी मेहनत आप करते होंगा मैं आपको बड़ी कदर करता हूँ और इतने बड़े अहदे पर आप मिलिट्री में फाइज रहे लेकिन भगवान ने आपको मुझसे महबत करने पर मजबूर कर दिया तो भगवान का भी शुक्रिया और आपका भी बहुत धन्यवाद अच्छा देखिए मिल्गी का सबसे अच्छा इलाज ऐलोपेट में है वो आप इलाज कराईए साथ में युनानी की मददगार दवाइं ले सकते हैं क्योंकि उस दवाद से कुछ नुक्सानात भी हो जाते हैं तो आप साथ में युनानी दवाइं ले सकते हैं तो उस दवाद को इस से और इस दवाद को उस से आसानी हो सकती है जो बच्चा नौ साल का जिसको खुजली है बच्पन से उसके लिए अलसी भून ले ऐसे दो ढ़ाई सो गिराम लेके अलसी भून कर पौडर बना ले और आदा चमच सुबा एक यह अलसी का पौडर और आदी चुटकी यानि बहुत ही कम जितना भी कम हो सके यह चुटकी है इसकी भी आदी चुटकी इसमें वो मिलाएंगे खाने का सोड़ा और दिन में एक बार यह जाज जादे दो बार दीजे बच्चा अगर हफते दो हफते यह दुसका लेगा तो उसकी बच्पन की कुझली का भी ठीक होना मुम्किन है दिल्ली से अगले कॉलर है नीतू स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार एक तो लंग्स की परिशानी है सांस में परिशानी है एक एक एस एली है एस एली है ठीक है एस एली है और और कुछ बता रहे है आँ जी नहीं और यहीं मुझे लंग्स की परिशानी है और मुरे लंग्स सुकॉट रहे नीचे से जी ठीक है ठीक है तेखिए मेडम बापको दो चीज़े बताता हूँ जो आपको आसन हैं वो खुद बना ले यह द्वा का नाम भी बता देता हूँ देखिए अलसी लीजे सो ग्राम अलसी तो सबी जानती है खवातिन, महिलाएं सब जानती हैं अलसी क्या होती है सो ग्रामल्सी और सो ग्रामसप्दिस्तिन सो ग्राम उनाव और तीज ग्राम पीपले इन सबको पाउडर बनाएं और एक-एक चमच सुबा-शाम गरम पानी के साथ लें नहार मुः यानि खाली पैट और रात को सोते समय निए और दिर बार गरम पानी पिए और यह आप पीरवी बात समझ गा एं तो बहुत अच्छा यह निश्ठा बना लें अगर नहीं बना सके तो माजून आर केर के सूबा शाम एक कि छम्मज इसी तरह लेना है यह गरम पानी ये से और पांच बार गरम स्वागत है आपका मेरे को पहले चाइफॉइड हुआ था मुझे गॉल ब्लैडर मेरे स्वेलिंग आ गई थी तो गॉल ब्लैडर रिमुव कराया था उसमें स्टों थे आपके मेरी हकीम साब ते बात हुई थी पहले तो क्योंकि मैं 20-25 दिन तक एंटिबाइटिक्स खाती रह है उसके बाद हकीम साब मेरे को लेफ्ट वाली मेरी आँख पे जो जिसका औरेडी कैटरैक्स का ओपरेशन हो चुका था रेटीना में वो कहते हैं कुछ सब्सकेंस जम जाता है उसकी वज़े से उन्होंने डाग्नोस किया था सी एन वी एम तो उन्होंने का इंजेक्शन ल बी कोई अपने पास दवाई है, मैं नुकसे नी करना चाहती, कोई दवाई है, टीक है है तो मैं खा रही हूँ, जैतून का सिर्का मैं पि रही हूँ, और ऐलोवेर का सिर्का भी मैं ले रही हूँ, वैरी को त्वेंस के लिए, पर इसके लिए आगे नहो या ठीक हो जाए Pablo अपने पास कोई मेडिसन युनानी में है, जो मैं मंगवाद पक्ती हूँ. ठीक है. ठीक है. बहुत समझदार लीडी हैं. और दीए, हमारे आँख के लिए, रेटीना के लिए, और दिमाग के लिए. दो तीन जो लोग मासा हारी हैं, वो उनके लिए फिश बहुत अच्छी है. और जो लोग रईस लोग हैं, वो अखरोट और अलसी, यह तीन चीज़े, और सौफ. और इसमें सबजियों में समय देजिए, सौफ और गाजर. यह बहुत फायदा करती हैं. यह अपने खाने में किसी ना किसी तरह ले लिया करें. और यह एक आती माजून अखरोट प्राश. यह उन लोगों के लिए बहुत अच्छी है, जो आख के या दिमाख के तालुख से कोई दवा लेना चाहते हैं. माजून अखरोट प्राश एक टाइम या दो टाइम आप ले सकते हैं पानी के साथ और इस दोरान आप गरम पानी पिया करें तो आपको बहुत फायदा मुम्किन है. लगना उसे नेक्स्ट कॉलर है राजेश स्वागत है आपका बोलिये. जी. सवाल? जी. साब गाट साब का नमस्वार हमारा. आदावर साब, बताएं क्या सवाल है? ब्राव हमारी एज जो चारी साथ के आस पास है. हमारे जो परोस्टेज हैं बहुत जारा बढ़ चुके हैं, लेर से दो गुना जारा बढ़ चुके हैं, हमको बहुत दिक्कत होती है. तकलीफ क्या है आपको ये बताईए? जी. हमको किसाब जाना परता है, बार बार गन्प भिता ही ना इनउने आपने की वो हगो. जी चारीज. और ये ठीक भी हो सकती है. वड़ा आसान नस्का है, आप बना लें और सृमाल करें. लसी, लसी लिजे 200 ग्राम, और इसक्ष़गोल की भूसी 200 ग्राम. अलसी 200 ग्राम, इस अग्वोल की भूसी 200 ग्राम और लाजबंती 100 ग्राम और एक काता है सफेद गौन मौरिंगा सफेद गौन मौरिंगा ये भी 100 ग्राम, तेट 100 ग्राम ले ले लें और इसमें मिला कर पॉडर बना लें और आदा चम्मश सुबा आदा चम्मश शाम गरम पानी से लिया करें तो जल्दी ठीक हो जाना चाहिए आपका लेकिन काफी दिन तक लें इसलिए मैं 100-200 ग्राम बता रहा हूं कि ये मिक्तार आपके लिए इतनी होगी कि जब ये खतम होगा तो आपको मुकमल फाइदा मुमकिन है कि यूपी से अगले कॉलर है मिथलेश जी स्वागत है आपका है हां जी हां जी हां कि अच्छा मिथलेश जी सुनिए आपकी आवाज ना बहुत कम आ रही है थोड़ा सा उंच आवाज में बात कीजिए कि अवाज जी है का च्रगों में जी जी तदक गारे हैं कि जी तखना हो इसके हां करको यह को जादीर धाते है मैं पीफेजिए विकाप्ला के इसके द लाएकंगे इसक्ता खिए शुलिए लिए थि बत्र छुट कूले के वमके चुलिए कितनी उमर है आपकी मितलेश जी? बहुत धन्यवाद मितलेश जी आपने हम लोगों पर बड़ा करम किया कि आपने इसका फीड़बेक दिया और हमाई नई ताकत नई तवाना ही आ जाती हमारे अंदर जब कोई हमें ये बताता है कि हमारे बताएव मश्वरे से उनको फाइदा हुआ हम आपकी बड़ी बड़ा सम्मान बड़ी इज़त करते हैं और आप जैसी बजर्ग खातून की जम्मेदारी मुझे बहुत अच्छी लगी कि आपने हमें फीड़बेक दिया और हाँ आप गौन सिया से आपको फाइदा हुआ मैं सबसे कहता हूँ कि गौन सिया एक ऐसा गौन है जो अगर आपको असली मिल गया तो फाइदा हो गया नकली मिलता तो एक कुलिटल भी खालें तो कुछ फाइदा नहीं यह कड़वा बहुत है मानता हूँ यह आपको फाइदा करता है पांच साथ दिन दस दिन बाद यह भी मानता हूँ लेकिन यह औरिजिनल रौ मैटेरियल है जिनको भी असली की ज़रुवत हो वो इस्तमाल करें वो फाइदा उठाएं और बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके आपको पता नहीं हमारे अंदर कितनी कितनी तवानाई कितना वलवला कितनी ताकत आ जाती है और आप ये जैतुन का सिर्का ले सकते हैं रोजाना एक बार लिया करें तीन चम्मच पानी में मिला कर और मैं दुआ करता हूँ आप हमेशा हमेशा खुश रहें आपने मुझे दुआ दी है मैं भगवान से दुआ मांगता हूँ आपकी सेहत के लिए कि अगले कॉलर है मीना प्रेम नगर से स्वागत है आपका प्रेम नमस्कार अकिन साब को भी नमस्कार आदा हुआ मैं आपको बहुत अभारी हूँ, हाथ जोड़ के बिंटी करती हूँ कि आपको भला करें भगवान, मेरे को बहुत अराम है, दर्ज में आपने गाता कि शेजिन और लीजिए, इसके कुछ अराम आएगा, मैं गौंचिया ले रहीं, उसके काफ सी अराम है, इसना अराम है कि मै अराम है, आराम है मैं उनको मिठाई निकला सकी बहुत दूरू, मतलब मैं बहुत फिश हूँ, मगवान आपकी लंबी उमर करें, मालिक आपको फिशरते सब्स्य सेवा करते वादू क्या बढ़ गया था आपका दर्द में? आजी मेरा दर्द बहुत बढ़ गया था, मैं ब मालिक उनका बला करें, एक बहुत अच्छी तिराग हो आप, आपको हमेशा ऐसे बहुत धन्यवाद देखिए, बहुत धन्यवाद, और सवाल कर लीजिए, फोर नहीं कर जाए, फिर मैं बोलूगा तो बहुत असानी हो जाएगा, एक मेरे को ना डाक्टर साब मेरे सर में ब भी ले रही हूं करें, तो इसके लिए मुझे कुछ आप बताईए, बाकि दर्द में बहुत अराम है मालिक आपकी लंबी मेरे करें, देखिए, बहुत खुशी हो गई, लगातार दो फोन आ गए, और वो भी ऐसे प्रेमियों के, जो मेरी बात भी मानते हैं, आसर आपके द तर्यामी नहीं हूं, लेकिन जब अनुभाव भगवान देता है, तो फिर आदमी बात करने लायक हो जाता है, तो मेरा तजर्बा होता है, कि हफता भार छे दिन, यह दर्द बढ़ता है, फिर कम होने लगता है, तो आज पहले आपका नाराजगी का फोन था, आपके आपकी पंदरा दिन बाद आपको यह दर्द खतम होगा, जो सर में आक सी निकलती है, तालवे में आक सी निकलती है, मैं एक एकसरसाइज बता रहा हूँ, वो करें, और यह दवाएं लेती रहें, लिए ऐसे सीधा बैठ है, वैसे आपने देखी होगी एकसरसाइज, और यह कान इस हो जाना है, एकसरसाइज हो जानी चाहिए, और ऐसे पूरे जोर, पूरे जोर से यह यह भी तीन-चार मिनिट, पूरे चौबिस घंटे में इतना करना है, अगर आपने यह किया, तो ठीक पंदरवे तिन आपका यह तकलिफ कहां गई, आप खुद फोन करके बताएंगे, य लेकिन अनुभव की बात साजा कर लेनी चाहिए, और थोड़ा सा आप एक काम और करें, कि जैसे यह बैड है, तो बैड पैसे सीधी लेट जाएं, और गर्दन नीचे को लटका लें, ऐसे, पैर जिस तरफ रखते ना, उस तरफ सर करना है, और ऐसे लेट जाएं, और लेट पैस मिनिट आप लेटेंगे, सुकून बहुत मिलेगा, और जिवाग से खुन गुजरने लगेगा, जैसी खुन गुजरने लगेगा, आप बिलकुल तंदर्स हो सकती है, बिलकुल, हकीम साब एक और सवाल था, यूरिन में जलन रहती है इनको, यूरिन में जलन रहती है, अभी तक उसको खत्म हो जाना चाहिए था, और ये आप जो लेते हैं मौरिंगा का गौन, इसमें एक लीबू का पानी इसके साथ आप पी लिया करिए, आपकी ये तकलिफ भी ठीक होना मुम्किन है.